आज हम बनाएंगे आलू और सूजी की बहुत ही टेस्टी चटपटी मसालेदार पूरियाँ। आप इन्हें ब्रेकफास्ट, लंच, डिनर किसी में भी बना सकते हो। ये बहुत ही टेस्टी लगती है। नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका Shyam Rasoi में। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। सबसे पहले हम एक बड़ा सा बर्तन लेंगे जिसमें मैंने 1 कप बारीक वाली सूजी ली है। यदि आपके पास मोटी सूजी हो तो उसे मिक्सर में चलाकर पीस लीजिएगा। सेम कप से हमने यहाँ 1 कप गर्म पानी लिया है। जिस कप से हमने सूजी ली थी उसी कप से मेज़र करके मैंने पानी को गर्म करके ले लिया है। 5 मिनट के लिए इसे रख देते हैं। यहाँ हमने 2 उबले हुए मीडियम साइज के आलू लिए हैं। आलू को कद्दूकस करके तैयार कर लीजिए ताकि इनके चंक्स पूरियों में ना आए, वरना पूरियाँ बेलने में दिक्कत होगी। और जो हमने आलू कद्दूकस किए हैं वो भी मेज़र करें तो 1 कप ही है। सेम कप से 1 कप आलू, 1 कप सूजी और 1 कप पानी लिया है। हमें सूजी को रखे हुए 5 मिनट हो गए हैं और ये देखिए सूजी ने अच्छे से पानी एब्जॉर्ब कर लिया है और ये अच्छे से फूल चुकी है। अब हम इसमें ये उबले हुए आलू डाल देते हैं और अब हम सारे मसाले डालेंगे। 1/4 चम्मच यहाँ हमने हल्दी पाउडर लिया है, इससे पूरियों का कलर बहुत अच्छा आएगा। 2 छोटा चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च ली है। 1 छोटा चम्मच कसूरी मेथी लिया है जिसे मैंने रोस्ट कर लिया था। 1 चम्मच अजवाइन लिया है, इसे हम हाथों से क्रश करके डाल देंगे। और 1 चम्मच हमने यहाँ दरदरी की हुई सौंफ ली है, सौंफ से पूरियों में बहुत अच्छा टेस्ट आता है। आधा चम्मच नमक लिया है, नमक आप अपने स्वाद के हिसाब से डाल सकते हो। और खूब सारा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे। और अब इन सारे मसालों को हाथों से अच्छे से मिक्स कर दीजिए। मसालों को हमने मिक्स कर लिया है। अब हम इसकी बाइंडिंग के लिए गेहूं का आटा डालेंगे। तो पहले मैंने यहाँ 1 कप गेहूं का आटा लिया है। इसमें हमें पानी का बिल्कुल इस्तेमाल नहीं करना है, तो जितना आटा आपका आ सके उतना आटा हमें इसमें डालना है। और हमें चपाती का जो हम आटा लगाते हैं उससे थोड़ा सा टाइट आटा लगाएंगे। तो पहले हम 1 कप पूरा डाल देते हैं। हमने 1 कप गेहूं का आटा पूरा डाल दिया है, लेकिन मुझे और ज़रूरत लग रही है तो हम इसमें थोड़ा सा आटा और डालेंगे। और पूरा आटा लगने के बाद मैं आपको बताती हूँ कि मैंने कितना आटा इस्तेमाल किया है। हमने आटा लगा लिया है और इतना आटा लगाने में हमने 1.5 कप गेहूं के आटे का इस्तेमाल किया है। तो आटा हो सकता है आपका इससे थोड़ा कम या ज़्यादा लग जाए, ये आपके आलू के मॉइस्चर पर डिपेंड रहेगा। हमने इस पर तेल लगा दिया है और इसे अच्छे से 2 मिनट के लिए मसल लेते हैं।
ये लीजिए, आटा हमारा लगकर तैयार है और इसकी कंसिस्टेंसी चपाती से थोड़ी सी टाइट है। आटे को हम पाँच दस मिनट के लिए रख देते हैं। दस मिनट के लगभग हो गए हैं और अब हम हाथों पर थोड़ा सा तेल लगा देते हैं और आटे में से छोटी-छोटी लोइयां निकाल लेते हैं। हमने सारी लोइयां बनाकर तैयार कर ली है और अब हम चकले पर थोड़ा सा तेल लगा देंगे और इसे हम पूरी की तरह बेल लेंगे। बहुत ज़्यादा पतला नहीं बेलना है हमें इसे। इधर हमने तेल गर्म होने के लिए रख दिया है और तेल देखिए अच्छे से गर्म है। इसमें हमने थोड़ा सा आटा डाला तो वो तुरंत ऊपर आ गया। तेल अच्छा गर्म होना चाहिए पूरियाँ तलने के लिए। और पूरियों को तेल में डालने के बाद झारे से हल्का हल्का प्रेस कर दीजिए, जिससे पूरियाँ अच्छे से फूल जाएंगी। और पलटकर दोनों साइड से हल्का सा गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लीजिए। ये देखिए बहुत ही बढ़िया पूरियाँ बनी हैं। इसी तरह से सारी पूरियाँ बहुत ही बढ़िया फूली फूली बनकर तैयार होंगी। ये लीजिए पूरियाँ हमारी तैयार है। इन पूरियों को मैंने टमाटर की चटनी के साथ सर्व किया है। तो ये चटनी की रेसिपी भी मैं आपको बता देती हूँ। मैंने यहाँ पाँच मीडियम साइज़ के टमाटर लिए हैं, इन्हें मैंने रफली काट लिया है। एक इंच अदरक का टुकड़ा और दो बड़ी हरी मिर्च ली है। इन सभी को मिक्सर में चलाकर पीस लेंगे और इनका एक पेस्ट तैयार कर लेंगे। अब हम एक कढ़ाई लेंगे जिसमें तीन से चार टेबलस्पून तेल डालेंगे। तेल के गर्म हो जाने पर इसमें आधा छोटा चम्मच जीरा, एक छोटा चम्मच सौंफ, वन एट्थ छोटा चम्मच यानी कि दो पिंच कलौंजी और वन फोर्थ चम्मच हींग डालेंगे। और अब हम इसमें आधा छोटा चम्मच के करीब हल्दी पाउडर डालेंगे और अब हम इसमें ये पेस्ट डाल देते हैं। और अब हम गैस का फ्लेम मीडियम टू हाई करके इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। और अब हम बाकी के मसाले डाल देते हैं। एक चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर और आधा चम्मच के करीब नमक डाला है। और इन मसालों को अच्छे से मिक्स कर दीजिए। और अब हम इस चटनी को लगभग 15 से 20 मिनट लो फ्लेम पर पकाएंगे। इस चटनी को आप पाँच छः दिन के लिए फ्रिज में रख सकते हैं, ये ख़राब नहीं होती है। अभी हमें चटनी को पकाते हुए सात आठ मिनट हो गए हैं और ये देखिए पहले से काफ़ी गाढ़ी हो गई है। इस स्टेज पर हम इसमें लगभग दो टेबलस्पून गुड़ डाल देंगे, इससे हल्का सा मीठापन आएगा, वो बहुत ही बढ़िया लगता है। साथ ही आधा छोटा चम्मच गरम मसाला डाल देंगे, अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब हम इसे फिर से ढककर पकाएंगे। चटनी को हमें पकाते हुए लगभग 15-20 मिनट हो गए हैं और ये हमारी टमाटर की बहुत ही टेस्टी चटनी बनकर तैयार हो चुकी है। आप चाहें तो इस पूरी को दही, खट्टा आम का अचार, इनके साथ भी सर्व कर सकते हैं। मैंने ये चटनी बनाई थी तो मैंने इसकी रेसिपी भी शेयर की है। चटनी बनकर तैयार है, गैस का फ्लेम हम बंद कर देंगे। तो फ्रेंड्स, यदि आपको रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके।